हेलो नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों अगर यदि आप भी सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास हैं और अगर यदि आप सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो आपके लिए ये जो है बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इसमें बिना एग्जाम के, बिना परीक्षा के आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है, वो भी बहुत ही प्रतिष्ठित संस्थान में, बहुत ही प्रतिष्ठित एक तरह से कह सकते हैं कि डाकघर में। यहाँ पे देखिए डाकिया, ये आपका पोस्ट मास्टर और तीन तरह का इसमें जो है vacancy निकल के आया है, जो सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास के लिए, दसवीं पास कैंडिडेट के लिए ये फार्म को निकाला गया है। तो आप इसको कैसे भर सकते हैं, कैसे इसमें आपको नौकरी मिल सकती है, इसका लास्ट डेट क्या रहेगा, उम्र सीमा क्या है, आप इसको कैसे फार्म भर सकते हैं, ऑनलाइन भर सकते हैं, ऑफलाइन भर सकते हैं, एग्जामिनेशन फी कितना लगेगा, सारा कुछ आपको हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। अगर यदि वाकई में आप भरना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। चलिए इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट में, इसका जो साइट में दिया हुआ है नोटिफिकेशन जो निकला है, उसके ऊपर ले जा करके हम आपको सब कुछ ए टू जेड इसके बारे में समझाते हैं। बने रहिए वीडियो के साथ। नए आए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स अब आप जो हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आगे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, government of India ministry of communication department of post, ठीक है। इकतीस सात दो हज़ार तेईस को ये नोटिफिकेशन निकला था और आपको बता दें कि तीन तारीख आठवां महीना दो हज़ार तेईस से ये फार्म भराना चालू हो गया है और यहाँ पर जो है तेईस तारीख आठवां महीना दो हज़ार तेईस तक आप इसको भर सकते हैं, ठीक है। अगर यदि किसी तरह का कुछ त्रुटि हो जाता है तो आप यहाँ पे जो है चौबीस से लेकर के छब्बीस आठ तक आप इसको सुधार भी सकते हैं। तो ये आपका हो गया सबसे पहले समय, तारीख, दिनांक, आप किस तारीख से किस तारीख तक भर सकते हैं। अब आपको हम बता रहे हैं कि एलिजिबल कैंडिडेट जो हैं, ठीक है, वो यहाँ पे देखिए gds के लिए फार्म भर सकते हैं, जिसको कहा जाता है gramin dak sewak. आप बीपीएम के लिए फार्म भर सकते हैं, जिसको कहा जाता है ब्रांच पोस्ट मास्टर, और आप एबीपीएम के लिए फार्म भर सकते हैं, जिसको कहा जाता है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर। तीन तरह का vacancy है, तीस हज़ार से अधिक सीटों की संख्या है, ठीक है। सैलरी यहाँ पे देखिए अच्छा खासा रखा गया है बीपीएम, एबीपीएम या dak sewak के लिए, ये आपका सैलरी जो है यहाँ पे दिया जाएगा इस हिसाब से आपको। उसके बाद सबसे बड़ा यहाँ पे हम यदि बात करें तो ब्रांच पोस्ट मास्टर का यहाँ पे देखिए वर्क रोल भी दिया हुआ है कि अगर यदि आपका ब्रांच पोस्ट मास्टर में नौकरी हो जाता है तो आप जिसे देखिए बहुत बार आप पोस्ट, पोस्ट ऑफिस गए होंगे, बहुत बार आप फार्म भरने के लिए गए होंगे, या फिर बहुत तरह का काम हम लोगों का पोस्ट ऑफिस में लगते रहा। आप जाते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा वजन वाला काम नहीं होता है, नॉर्मल काम होता है, वही काम आपको करना है। डिस्क्रिप्शन में यदि आप घुसिएगा तो बहुत लंबा समय चल जाएगा, ठीक है। आप इसको स्क्रीनशॉट वगैरह कर लीजिए। हालांकि हम थोड़ा सा बता देते हैं कि day to day postal operation branch post office BO का काम करना है आपको, ठीक है। सारा कुछ आपको देख रेख करना है, कैसे ब्रांच चलाना है, क्या है नहीं है, कैसे है, यानी कि पोस्ट मास्टर देखिए यहाँ पे ब्रांच पोस्ट मास्टर, अगर यदि आप पोस्ट मास्टर बन जाते हैं तो आपका मेन काम क्या रहेगा, ब्रांच को संभालना। उसी तरह से यहाँ पे असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर का ब्रांच पोस्ट मास्टर से आप नीचे हैं तो उसको आपके हिसाब से काम करना, जैसे अकाउंटिंग देखना, सेल वोचर बनाना, स्टाम्प बेचना, स्टेशनरी वगैरह के बारे में सारा कुछ आपको नॉलेज रखना, ध्यान रखना। और उसी तरह से यहाँ पे dak sewak अगर यदि हो गया तो जितना भी चिट्ठी पत्र जो आपका आता है उसको आपको लोगों तक पहुँचाना है, उस एड्रेस के ऊपर जाके जा करके आपको पहुँचाना है, ठीक है। तो ये तीन तरह का पोस्ट है, डिस्क्रिप्शन में आप जा करके पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पर हम आपको बता दें कि आपका उम्र कितना होना चाहिए इसको भरने के लिए, तो कम से कम अठारह साल होना ज़रूरी है और अधिकतम चालीस साल होना, सॉरी अधिकतम चालीस साल के अंदर आप भर सकते हैं। सबको एज रिलैक्सेशन मिलता है, पाँच साल तक मिलता है समय। आप किस कैटेगरी में आते हैं आपके हिसाब से यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। देखिए ये आपको उम्र सीमा में यहाँ पे छूट मिलता है, आप इसको एक बार नोटिस कर लीजिएगा। जानते हैं सबसे बड़ा बात इसमें क्या है कि आपको इसमें बिना परीक्षा दिए कोई परीक्षा नहीं होता है। अगर यदि दसवां में आपका अच्छा मेरिट है, ठीक है, अच्छी तरह से आप दसवीं की आप जो पढ़ाई किए हैं, अच्छा नंबर आप लाए हैं, तो उसके हिसाब से आपको यहाँ पर नौकरी मिल जाएगी। तो यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सिर्फ क्या होना चाहिए, दसवीं पास होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद Applicant should have studied local language. आप जिस क्षेत्र में रहते हैं वहाँ का जो लोकल लैंग्वेज है, जैसे आप गुजरात से हैं तो वहाँ पे गुजराती आपको जानना है, झारखंड से हैं तो लोकल लैंग्वेज जनरली हिंदी है, ठीक है, बिहार से हैं तो लोकल लैंग्वेज वहाँ का हिंदी है, भोजपुरी है, तो लोग उतना बोल लेते हैं, पढ़ लेते हैं, कोई इशू उसमें नहीं है। तो दसवां पास होना चाहिए, लोकल लैंग्वेज का आपको जो है नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा बहुत कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, साइकिल चलाने के लिए आना चाहिए, और अडेक्ट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, ठीक है। तो जो ये तीन चीज़ें जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसमें मांगा गया, जो बहुत ही नॉर्मल चीज़ है, लगभग सभी के पास आजकल कंप्यूटर नॉलेज हो गया है, D C A D C A सभी लोगों ने कर रखा है। रिजर्वेशन अगर जब जिस कैटेगरी में आते हैं S C S T O B C E W S P W D, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे रिजर्वेशन भी मिल जा रहा है, भारत सरकार के द्वारा आपको दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका जो है एक तरह से कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो देखिए अगर यदि आप अपने से कभी फार्म भरे हैं तो आपके लिए यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है website India post G D S online dot G O V dot in. आप इसके ऊपर भी जा करके खुद से मोबाइल से भर सकते हैं। दो चार डॉक्यूमेंट्स, फोटो साइन वगैरह अपलोड करना होता है, उसका आप जा करके पी डी एफ वगैरह बना के रख लीजिएगा, क्रॉप कर लीजिएगा, वो जा करके वहाँ पे जा करके अपडेट अप, अपलोड कर दीजिएगा। अगर यदि आप कभी नहीं भरें तो गलती नहीं करिएगा, क्योंकि मौका बार बार नहीं मिलता है। साइबर कैफे में जाइए, आराम से भरिए, और बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके लिए है, आप इसको कर सकते हैं। मेरिट आपका कैसे बनेगा, तो मेरिट यहाँ पे देखिए, अगर यदि कोई सी बी एस ई बोर्ड से हैं या फिर कोई स्टेट बोर्ड से हैं, जैसे बिहार के हैं, झारखंड के, झारखंड में जैसे जैक चलता है, ठीक है, झारखंड एकेडमिक काउंसिल, आप इससे हैं तो इसका अलग मेरिट लिस्ट नहीं निकलेगा। सबों का यहाँ पे एक कॉमन मेरिट लिस्ट निकालने का एक तरीका दिया हुआ है, उसी के हिसाब से मेरिट लिस्ट के हिसाब से आपको जो है यहाँ पे काम पे रखा जाएगा। सबसे बड़ा चीज़ यहाँ पे क्या है कि जितना आपका परसेंटेज है, किसी का 99% है, ठीक है, किसी का 99% है, तो 99% वालों को पहले उठाएगा। 90, 80, 85, 70, 60, जिस हिसाब से फार्म गिरता है उसी के हिसाब से ऑटोमेटिक यहाँ पर क्या होता है कि ये।
मेरिट लिस्ट तैयार होता है, ऑटोमेटिक सिस्टम से जनरेट होता है, उसी के आधार पर आपको यहाँ पे इसमें नियुक्ति लिया जाएगा। तो जब भी आप फार्म को भरेंगे थोड़ा सा सोच समझ लें, अगर यदि आपका परसेंटेज ठीक ठाक है तो हम तो आपको कहेंगे कि बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप इसको ज़रूर भर लीजिए। तो उम्मीद है कि आपको लगभग चीज़ें इसमें आपको जो है समझ में आ गया होगा। और अगर यदि आपको और अधिक इस तरह का वीडियो देखना है, आपके चैनल में जुड़े रहना है, तो हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।